Good morning students, how are you all? I hope आप सब अच्छे हैं और घर पे, safe हैं और मस्ती भी कर रहे हैं, पर study भी कर रहे हैं साथ में So, students, आज हम करेंगे हमारी sounds of O की पूरे ही practice, okay? So, हमने क्या किया था? O-G, that is O-G, O-D, that is O-D, O-L, O-D, O-D, O-D तो आज हम क्या करेंगे हमारी O की sound को एक बार से फिर से revision करेंगे That is log, fork, dog, hawk, cock, hot, caught, not, rod, caught हमने meanings के थे, God means, जो एक type की fish होती है, rod, जो हमने एक सरिया मैंने आपको बताया था, लंबा होता है, not जब आपकी teacher आपको बोलती है, कि yes, जब आपकी teacher बोलती है, कि आप बोलती है, कि मैं मैं got to the washroom फिर teacher आपको क्या करती है, कभी जब teacher को work कर रही होती है, अपने head को हिला देते है न, हांक के लिए, तो उसे हम क्या कहते है, not God means भगवान, so next is doll, जो गुडिया होती है, खेलने वाली, roll, जिसे हम roll कहते है, rock and roll, right, जो गोल-गोल होती है, जिसे Paul, ball, doll, got, not, caught, pot, hot, hot means गरम, pot means कोई भी गमला, pot means कोई भी गमला, यह हम basically कैसे pot को क्या बोल सकते हैं बिटा, कि जैसे कोई भी मिट्टे का बर्तन, जिसके अंदर हम समान रखते हैं, कुछ भी, उसे हम क्या बोल देंगे, pot, ठीक है, हमने लास्ट में रिवीजिन की थी, the boy is moving, moving means हिलाना, ball means लड़का, a top, top means यह लट्टू, जिसे हम हिंदी में क्या कह देते हैं, लट्टू, the old man, old means Buddha, man means army, is on the cot, cot means यह जो आपको चार पाई की तरह या स्टूल की तरह दिख रही है, cot means यह जो आपको चार पाई और स्टूल की तरह दिख रही है, okay, so अब हमने क्या किया है, हमने किया है sound, और इससे पिछली वीडियो में हमने किये थे vowels, तो हम vowels को एक बर revise करेंगे, तो vowels में हमने क्या किया था, वोवल्स में हमने किया था, अल्फा बैट्स में five ऐसे letters होते हैं, जिने हम कहते हैं, वोवल्स, और वोवल्स कौन-कौन से होते हैं, हमने एक rhyme के साथ किया था, right, इस rhyme के साथ हमने क्या किये थे, हमने हमारे वोवल्स को learn किया था, और learn करने के बाद हमने क्या किया था, उन वोवल्स को learn किया था, और जो letters में से बाकी हमारे पस alphabet बच गये थे, 26 letters में से, जो alphabets बच गये थे, उन्हें हम क्या बोलते हैं, consonant, क्या बोलते हैं, consonant, okay, so this is your video for today, आज आपको क्या करने हैं, आपको sound of O को revise करने हैं, bubbles को revise करने हैं, और जो missने आपको words के meaning बताएं, उन words को आपको learn भी करना, उनका meaning भी समझने हैं, बार-बार वीडियो को pause करके, okay, so have a good day, strength,